यूंडाई की अगली ओफरिंग नेक्स जन क्रेटा को इंडिया में टेस्टिंग के दोरान देखा गया है इसको बहुत ही छुपा के रखा गया था लेकिन ये एक प्रोडक्शन ब्रेडी अफ्तार के रूप में बाहर आई इसको 2020 में आने वाले ओटो एक्सपो में प्रस्तुत किया जाने की आस है नई क्रेटा में अब स्लैक्टट ग्रिल है जिसके दोनों साइट पे LED DRL के साथ प्रोजेक्टर हैड लैम्प्स है हुंडाई क्रेटा में 17 इंच के अलोई वील्स है और इसकी तेल सेक्शन में भी LED एलिमेंट्स शामिल है इसके साथ ही इसमें प्रोमिनेंट सेंट्रल कंसोल, डिजिटल इंस्ट्रुमेंट कंसोल और 3 स्पोक स्टीरिंग वील है हुंडाई में पैनोरैमिक संरूफ, क्रूस कंट्रोल, क्लाइमेट कंट्रोल, फोन एप कनेक्टिविटी वाला तक्स्प्रीन इंफोटेन्मेंट सिस्टम, वारलेस फोन चार्जर, वेंटिलेटेट सीट्स, पावर्ड फ्रंट सीट्स, पुश बटन स्टार्ट वाले कीलेस एंट्री सिस्टम के साथ, ब्लू लिंक कनेक्टेट कार टेकनोलोजी की विशेशताओं की आज़ की जा रही है, 2020 क्रेटा में, वी एएस सिक्स कंप्लाइंट लियर लीटर सी आर डियाई डीजल एंजिन, या फिर वी टी वी टी पेट्रोल यूनिट एंजिन होना चाहिए, इसकी डीजल मोटर ज्यादा से ज्यादा 115 पी एस की पावर और 250 एनम का टॉक पैदा कर सकती है, जबके इसकी पेट्रोल मोटर 115 पी एस और 144 एनम को पैदा करने की योगता रखती है, दोनों ही एंजिन्स सिक्स स्पीड मैनुल गेर बॉक्स के साथ ओफर होने चाहिए, हाल जाएगी क्रटा से अगले साल ओटो एक्सपो में परदा उठाया जाएगा और इसके बाद जल्ब ही इसे लॉंच भी कर दिया जाएगा, इसका मूलिय और इसके वर्तमान जेनरेशन के बेस प्राइस दसलाग से ज्यादा होगा और ये किया सेल टॉस, एमजी हेक्टर, टा